Web stories पे इतना Traffic है, ये आप सामने देख सकते हो। टोटल इंप्रेशन 3 मिलियन इंप्रेशन आए हैं और 126 के क्लिक्स आए हैं। यार ये web stories का Traffic आपको सिर्फ बता रहा हूँ, ये ओनली web stories का Traffic है। और पहले मैंने वीडियो में ये बताया था कि आपने वर्डप्रेस पे web stories कैसे बनानी है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आपने Blogger पे web stories कैसे बनानी है। चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लो। अब हम चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और Blogger की तरफ। यार Blogger पे web stories का तो कोई web stories से सिर्फ आपने Traffic खींच के लानी है, जिसको मैंने जिस पे बनाई हुई है वीडियोस के Traffic कैसे लानी है, web stories से आपने Traffic खींच के अपनी वेबसाइट पे लानी है। तो यार अब हम आएंगे इधर, इधर लिखेंगे Makestories। अब ये एक बेस्ट वेबसाइट है Blogger पे, जो आपको प्लगइन मिलता है वो भी इसके सामने इस वेबसाइट में ये टू web stories 2.0 है, इसमें डबल ट्रिपल फीचर है उससे। यार आपने कर लेना है इसे साइन अप। मेरे पास पहले ही साइन इन हुआ हुआ है तो ये मेरा वर्क स्टेशन खुल गया है, तो आपके सामने भी ऐसा खुल जाएगा जब आपने इसको साइन अप कर लेना है। आपने क्रिएट न्यू स्टोरी पे क्लिक करेंगे तो यार आपके सामने ऐसे आएगा नाम कि आपने क्या नाम लिखना है, इसका स्किप ऑल को कर देना है। पहले तो आपने यार बैक करके इसकी सेटिंग में जाना है, जनरल सेटिंग में जाके आपने इधर से पर्सन कर देना है, इधर अपना मतलब वेबसाइट का नाम लिख लेना है जो भी है। उसके बाद इधर पब्लिशर नेम, इधर लैंग्वेज सिलेक्ट करके आगे इधर यूआरएल लगा देना है लोगों का, इधर फेविकॉन अपनी वेबसाइट का लगा देना है ताकि ये आपकी जो स्टोरीज हैं ये प्रोफेशनल दिख सके। इधर आपने गूगल एनालिटिक्स का ट्रैकिंग कोड लगा देना है। उसके बाद एफबी पिक्सल का ना लगाओ, कोई फ़ायदा नहीं है। और मोनिटाइजेशन वाले सेक्शन का सिस्टम चेक कर लेना है। अगर आपकी वेबसाइट मोनिटाइज है इसको करके गूगल एडसेंस कर लेना है। इधर अपनी पब्लिशर आईडी दे देनी है और इधर एंटर your slot ID, इधर आपने स्लॉट आईडी दे देनी है। उसके बाद जब आप स्टोरीज बना लोगे, कंप्लीट स्टोरीज बना के उसके बाद आपने उसमें गूगल एडसेंस का कोड लगा देना है अगर आपकी वेबसाइट मोनिटाइज है तो। अगर आपकी वेबसाइट नहीं मोनिटाइज तो आप सिंपल क्रिएट स्टोरीज पे क्लिक करो। आप सिंपल Traffic के लिए इसको यूज़ करना चाहते हो तो इधर आप स्टोरीज का टाइटल लिख लो। अब मैं अपनी वेबसाइट ये वाली ऑन कर लेता हूँ Blogger की, तो ये वेबसाइट में मैं ये वाली पहली पहला ये ले लेता हूँ। अब इसका टाइटल मैं कर लेता हूँ कॉपी और इधर मैं टाइटल लगा लेता हूँ। उसके बाद टैग्स, टैग्स वगैरह अगर आपने लगाने हैं तो आप लगा सकते हो। इस पे इंस्टा का टैग है, कॉपी टैग्स वगैरह आप ज़रा अच्छे अच्छे लगा लेना, टैग्स अच्छे लगाओ तो आपकी स्टोरी रैंक करती है। आपकी स्टोरी टैग्स के बेस पे रैंक करनी है और आपने ज़रा अच्छे से इंस्टाग्राम फॉलोवर्स ऐड इंस्टाग्राम लाइक्स, बस ये मैं तीन टैग्स लगा लेता हूँ फ़िलहाल, लेकिन आपने जितने मैक्सिमम टैग हो सके आपने उतने मैक्सिमम टैग्स लगा लेने हैं। उसके बाद यार आते हैं अपने ये पेज की तरफ। अब आपने जाना है इधर लाइब्रेरी में, अगर आपके पास कोई पिक पड़ी हुई है वो आपने अपलोड कर देनी है। अगर आपके पास कोई पिक नहीं पड़ी हुई तो आपने, आपने इधर से ही सर्च कर लेनी है कोई इंस्टाग्राम। अच्छा, अब मैं इधर से सर्च करता हूँ तो फ़िलहाल तो इधर से कोई पिक नहीं, चलो मैं कोई भी पिक लगा लेता हूँ, इसको मैं कर लेता हूँ फुल। अच्छा, अब मैंने इसे पिक को फुल कर लिया है। उसके बाद अब मैं ये स्लाइड वन है, अब मैं इस पे एक टेक्स्ट लगाता हूँ, टेक्स्ट पे हेडिंग लगाता हूँ, हेडिंग में मैं लिख देता हूँ कॉपी और ये मैं हेडिंग लगा देता हूँ। अच्छा, अब मैंने ये हेडिंग लगा दी है, इसका बैकग्राउंड एक कलर लगा देते हैं। उसके बाद इसको ऐसे बड़ी करके हम इसे ऐसे रख देते हैं। अब आपने इसे टाइटल करना है, जो भी आपने करना है, इसको हेडिंग वन करना है, हेडिंग टू पैराग्राफ में कन्वर्ट करना है। ओहो, अच्छा, अब ये हमारी हेडिंग हो गई है। उसके बाद आप इसे फिल्टर भी कर सकते हो। उसके बाद अपीयरेंस, एनिमेशन, हाँ ये मैं ढूंढ रहा था। अच्छा, अब आप एनिमेशन भी इसमें कर सकते हो, इधर राइट से आए, लेफ्ट से आए, ऊपर से आए, एक सेकंड, ये इन टॉप, हाँ ठीक हो गया। उसके बाद पैराग्राफ बनाते हैं, पैराग्राफ में हम ये ही डाल देते हैं, ये छोटा सा पैराग्राफ। अब आपने पूरे पैराग्राफ नहीं डालने, आपने हाफ हाफ पैराग्राफ, हाफ से भी मतलब कि थोड़ा सा पैराग्राफ डाल देना है। इसका भी बैकग्राउंड यही है, टेक्स्ट।
अच्छा, इसका भी बैकग्राउंड रख दिया अब हमने, अब इसको इधर रख लेंगे जैसे आपने आप रखना चाहते हो ना आपने रख लेना। उसके बाद इसके टेक्स्ट का कलर आपने जैसा आपको बेस्ट लगे ना इसके टेक्स्ट का कलर, उसके बाद इसका टेक्स्ट कलर बोल्ड इसे कर दो या फिर जो आप करना चाहते हो आपने इसके साथ जितना जुल्म कर सकते हो ना आपने इसके साथ कर देना। उसके बाद हम चलते हैं इधर, इसको नीचे से ले आते हैं। अब आप प्रीव्यू कर सकते हो अपनी स्टोरी, ऐसी आपकी स्टोरी लगेगी। आपने इस तरह के कोई 5-6 पेज बना लेने हैं और लास्ट पेज में आपने ये करना है, इधर से ये देखने वाली चीज़ है, इधर से समझने वाली चीज़ है। इधर से काफ़ी लोग अभी तक वीडियो छोड़ के भाग गए होंगे और उनकी समझ में कुछ भी नहीं पल्ले पड़ा होगा। तो यार इधर से जो देखने वाली चीज़ है ना वो है। अब इधर आपने अपनी वेबसाइट का नाम लिख देना है, नहीं लिखना चाहते गोली मारो। अच्छा, अब इधर से चलते हैं मेन चीज़ पे, इधर से लगाते हैं इस पे लिंक। हम्म, यार एक तो वर्डप्रेस का यूज़ कर करके ना बंदा इधर का भूल जाता है। क्रिएट अटैचमेंट, नहीं ये नहीं है आई थिंक। चल यार लिंक किधर से मिलेगा, एड ऑन्स में आई थिंक होगा लिंक। अच्छा यार आप इसमें मज़े की ये चीज़ है कि आप इसमें क्विज भी लगा सकते हो, पोल भी लगा सकते हो, ट्विटर का कोई, अ, ट्वीट भी लगा सकते हो, ऑडियो भी लगा सकते हो, और अगर आप अपने व्यूअर के साथ गेम खेलना चाहो तो वो भी लगा सकते हो। लेकिन ये हमारा ब्लॉग है तो ब्लॉग में ये चीज़ों का, अ, कोई फ़ायदा नहीं। अब यार अब सबसे मेन चीज़ जो है वो मैं बतानी थी। अब सबसे मेन चीज़ है कि ये जो स्टोरी है ये आपके Blogger पे पोस्ट नहीं होगी, लेकिन ये जो आपकी पोस्ट का लिंक है वो, ये जो पोस्ट है इसका जो ये लिंक है ये इस स्टोरी में हमने लगाना है, और इस स्टोरी में लगाने के बाद फिर आपके Traffic, अ, ओप्स, टू पे किधर गई टू, अच्छा इस, इधर से आपकी Traffic आएगी। अब ये स्टोरी में हम लिंक लगाएंगे तो उधर से आपकी Traffic जनरेट होगी। तो यार लिंक किधर गया, एलिमेंट, एलिमेंट में आई थिंक होगा लिंक। तो यार अगर अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं ना सब्सक्राइब किया तो जल्दी से जाके सब्सक्राइबर वाले बटन को दबा दो ताकि हमें भी हौसला हो जाए आपके लिए वीडियोस बनाते रहें।
इसमें भी नहीं है। आप इसमें ये देखो, ये एनिमेशन, ऐसी वाली एनिमेशन नहीं ना मिलती उधर Blogger वाले में। ऐड, हाँ ये चीज़ इधर नीचे से ऐड होना है और आपने अपना ये जो पोस्ट का लिंक है इसे करना है कॉपी और इसमें लगा देना है। इसमें जब आपने ये लिंक लगा देना है, फिर ये जो क्लिक हो के मज़ा आना है ना, वो हो हो हो, फिर इस लिंक का ही तो मेन मज़ा आना है, इधर से ही तो Traffic आनी है। अभी आपको मैंने लाइव प्रूफ दिखाया है, ये वेबसाइट का 3 मिलियन की Traffic है web stories पे। यार सोचो अगर आपकी web stories पे 1 मिलियन की भी आ जाए Traffic, चलो इस web stories पे 18,000 क्लिक्स हैं, 4 लाख। यार आपकी ये नहीं होगा, आपने मायूस नहीं होना, ये नहीं होगा कि आपने आज स्टोरी बनाई है कल वायरल हो जाए, ऐसा नहीं होगा। आप कोई 5 से 10 स्टोरीज बनाओगे ना, फिर आपकी एक स्टोरी वायरल होगी। उसके बाद यार आपने इसमें टेक्स्ट लगा देना है, क्लिक द लिंक, नहीं इधर, इधर वैसे ये ज़्यादा मज़े का होता है, रीड मोर। अच्छा अब यार कोई भी न्यू फीचर आता है ना, उसको अ, ये सबसे ज़्यादा प्रमोट करता है, क्या इसका नाम है, यूट्यूब, यूट्यूब कह रहा हूँ, गूगल। कोई भी न्यू फीचर आएगा ना, सबसे ज़्यादा प्रमोट करेगा। उसके बाद यार आपने शेयर के बटन पे क्लिक करना है, इधर न्यू स्टोरी या फिर जो भी edit full access, oh sorry invite नहीं, शेयर करना था और पब्लिश करना था, publish as a web story. अब इधर करेंगे हम इसकी एसईओ। अब एसईओ का तो यार आपको पता होगा एसईओ क्या होती है, तो यार हम इसका टाइटल कॉपी कर लेंगे और टाइटल की जगह हम टाइटल लगा देंगे, नेम की जगह जो आपने लगाना है, उसके बाद इधर वेबसाइट का लोगो लगा देना है। इधर अगर आप कोई इमेज या पोस्टर लगाना चाहो, नहीं चाहो नहीं, लाजमी लगाना पड़ेगा पोस्टर। अब आपने इधर से इमेज से ये वाली इमेज उठा के एडजस्ट एज अ पोस्टर कर दिया। तो यार अब ये इससे पोस्टर एज अ, ये देखो आपकी वेब स्टोरी ऐसे शो होगी, ये देखो ये चीज। अब सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके ये देखो अब क्लोज, और आपकी वेब स्टोरी पब्लिश हो गई है। अब हम यार देखते हैं कि हमारी वेब स्टोरी, एक सेकेंड, स्किप 4 स्टेप टेक, अब लोगो भी कोई लगा लेते हैं, लोगो भी इसमें से सिलेक्ट कर लेते हैं, यही ठीक है।
सेट एज अ लोगो कर लेते हैं, फेविकॉन भी सिलेक्ट कर लेते हैं, इसको फेविकॉन कर लेते हैं। तो अब हमने ये तीनों चीज़ें सिलेक्ट कर ली हैं, सेव एंड प्रोसीड को क्लिक किया है। अब इधर मेन जो चीज़ है ना एसईओ की, ये मेन चीज़ है, बाकी जो आपने बनानी है वो कोई मैटर नहीं करती। अब सारी चीज़ें इधर इधर ये सारी चीज़ें होती हैं। अब ये आर्टिकल है आपका, इवेंट है, जॉब पोस्टिंग है, ये आर्टिकल है। अब इसमें हम कीवर्ड्स अपने डालेंगे। कीवर्ड्स अब हम डाल देंगे Instagram F O followers, Instagram, Instagram likes, best Instagram. अच्छा, उसके बाद इधर शॉर्ट सी डिस्क्रिप्शन लिख देंगे। इधर ही आप आओ Blogger में, जो यार आपने Blogger पे लगाई हुई है ना डिस्क्रिप्शन, इसके तो फिलहाल कोई नहीं लगी हुई किसी की भी। चलो इसकी यही थोड़ी सी उठा लेते हैं, एक कॉपी। अब हम इसे आके ये डिस्क्रिप्शन दे देते हैं। जितनी आप बड़ी डिस्क्रिप्शन लिखोगे ना उतना ही आपको बेनिफिट होगा। सोशल मीडिया इमेज यार गोली मारो, author type personal name Anas, publisher name Anas, logo publisher को गोली मारो, ऐड मेटा टैग्स, यार मेटा टैग्स एक ऐड कर देते हैं, इंस्टाग्राम वीडियो 14 मिनट्स पे चली गई और पता भी नहीं लगा कि इतनी लंबी वीडियो चली गई है। अच्छा यार इस स्टेप को do you want to proceed to publishing, no, article ठीक है, सोशल मीडिया इमेज, इसको इमेज को सिलेक्ट कर लेते हैं। अच्छा अब सेव एंड प्रोसीड को क्लिक करेंगे तो यार ये आती है मेन चीज़। इधर आपको बताता है your story title is very long, ideally it should be between 10 to 40 characters. अगर आप 5 पेजेस बना, बनाओगे ना आपकी स्टोरी बेस्ट होगी। यार इस वजह से मैं आपको कह रहा था कि वर्डप्रेस का नहीं बेस्ट होता, इनका बेस्ट होता है। लास्ट में ये चेक करके आपको सारा कुछ बताता है। उसके बाद इसको चलो 5 पेज कर लेते हैं। अच्छा चलो 5 पेज कर लिए, कुछ भी लगा दिया इधर, ए, इधर भी कुछ भी लगा दिया, इधर भी कुछ भी लगा दिया। अच्छा अब इसे पब्लिश पे क्लिक करते हैं।
उसके बाद टाइटल हमारा बहुत बड़ा है, हम इस चीज़ को हटा देते हैं टाइटल। उसके बाद you have search engine indexing, follow image, do you have all text, Instagram, चलो जी इंस्टाग्राम सबमिट। अच्छा बैक टू एडिटर पे चलते हैं और ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਕੀ ਰੌਲਾ है, क्या है, you should 500, back to editor. अच्छा अब इधर से आई थिंक लगना है, इधर लिंक लगना है, मैं एवं उधर लगाई जा रहा था, इधर लगना है मेन लिंक। ये मैं आज आपके सामने पहली दफ़ा यूज़ कर रहा हूँ, नहीं तो मुझे इसका इतना नहीं पता। अच्छा उसके बाद फॉलोवर, अच्छा अब अपडेट टाइटल हो गया है। उसके बाद ये क्या है, इसमें अब क्या मसला हुआ है, you your story does not have enough text for the search engine. अच्छा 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 अच्छा, इनफ टेक्स्ट नहीं है, अब इसको टेक्स्ट से भर दो। यार ये चीज़ की बड़े मज़े की लगती है स्टोरी की, ये आपको हर चीज़ बताती है। अल्लाह फिर इनफ ही टेक्स्ट करता है। अच्छा अब ठीक है, अब ये फिर बता रही है कि इन पेजों में आपके टेक्स्ट नहीं है। Page number 2 current count 734। अच्छा इससे अगले पेज पे चल जाते हैं, बाकी इधर पेस्ट कर देते हैं। इससे अगले पेज में जाके बाकी इधर पेस्ट कर देते हैं। यार वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है लेकिन आपके लिए बेनिफिशियल है। यार इधर से थोड़ा सा उठा लेते हैं कॉपी। अच्छा अब, अब आई थिंक हो जाएगी publish. Page number 2 current count, page number 3 edit page number 2। अच्छा पेज नंबर 3 में भी ज़्यादा टैक्स है।
पेज नंबर टू में अभी ज़्यादा टेक्स्ट। अच्छा क्या रोल है इसका? Following you have more than content that recommended ID ideally 200 character। अच्छा अभी भी अभी ये कहता है कि 200 करेक्टर से ज़्यादा नहीं लिखना लिखना कंटेंट। एक चलो ये हो गया है, ਹੁਣ ਤੇ ਜਾਨ ਛੱਡ ਦੇ ਭਰਾਵਾ। अच्छा अब इधर आपने फेसबुक ऐप आईडी अगर लगानी है, custom analytics ID, Google analytics की आईडी लगा देनी है। इधर अगर आपका गूगल सर्च कंसोल है ना, गूगल सर्च कंसोल लगा देना है। उसके बाद आपने इधर पब्लिश स्टोरी कर देना है। अब यार इसको शॉर्ट लिंक करके ना आप अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर सकते हो। सॉरी, इधर आप लिख सकते हो इंस्टाग्राम एस एस एस, ये तीन कॉपी। अब ये आपकी स्टोरी का लिंक बन गया। ये मस्ट भी यूनिक होना चाहिए। अगर आप कुछ भी और लिख दोगे ना, ये यूनिक ना हो, फिर ये स्टोरी आपका एरर देगा बार बार। तो यार ये मैंने यूनिक लिखा है इसलिए हो गया है। उसके बाद ये होने के बाद आपने अपनी इस पे लिंक लगा देना है। ये नहीं है, ये वाला विजिट लिंक। अब यार ये आपकी स्टोरी, ये देखो ये स्टोरी है जो हमने बनाई है, टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक हो गया। अब ये स्टोरी है, अब टू नंबर पे आएगा। अगर कोई रीड मोर पे क्लिक करेगा ना, ये देखो यार आपकी वेबसाइट पे ऐसे Traffic आएगा। मेरा समझाने का मेन मतलब यही था, मैं पहली दफ़ा चला रहा था इसलिए थोड़ा सा टाइम लग गया, नहीं तो इतनी लंबी वीडियो मैं बनाना नहीं चाहता था।